हेलो गाइज, नमस्कार। आज की इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी masoor dal ki sabji, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत जल्दी बनने वाली। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मसूर की दाल ली है मैंने एक कप, और दाल को एक बाउल में डाल लेंगे और इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब ढक्कन लगा करके दो से तीन घंटे छोड़ देंगे फूलने के लिए। अब यहाँ पर दाल फूल गया है, दाल का पानी निकाल देंगे और एक बार फिर से इसे धो लेंगे। तो सबसे पहले मिक्सी के जार में थोड़ा सा प्याज डाल लेते हैं। दो बड़े साइज़ का मैंने प्याज कट करके डाला है, रफली चॉप करके। इसमें डाल लेंगे चार से पाँच कलियाँ लहसुन की और डाल लेंगे एक इंच का टुकड़ा अदरक का, और यहाँ पर डाल लेंगे एक चम्मच जीरा, तीन से चार हरी मिर्च भी डाल लेंगे और ढक्कन लगा करके इसे क्रश कर लेंगे। कुछ सेकंड के लिए चला दीजिए, क्रश हो जाएगा। पीसना नहीं है इसे, रफली क्रश करना है। अब इसमें से मसाले को मैं तड़का में डालने के लिए निकाल लेती हूँ। तीन हिस्सा इसमें से निकाल लीजिए और एक हिस्सा यानी कि दो चम्मच इसमें छोड़ देंगे और इसी के साथ इसमें हम मसूर की दाल को डाल लेंगे। ये सब्जी एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगा और पसंद आएगा तो एक लाइक तो बनता है दोस्तों। अब ढक्कन लगा करके दाल को पीस लेंगे। पानी नहीं डालना, ऐसे ही पीस जाएगा। अगर नहीं पीसता है तो थोड़ा सा पानी आप डाल सकते हो। एक बाउल में निकाल लेंगे। आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और दो चुटकी बराबर हींग डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और सारे मसाले ऑलरेडी इसमें डले हुए हैं तो बहुत बढ़िया इसका टेस्ट आएगा। बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें हवा बढ़िया से भर जाए तो बढ़िया हमारी सॉफ्ट बनेगी। और नमक डाल लेंगे एक छोटा चम्मच और एक छोटा चम्मच सरसों का तेल और फिर से एक बार इसे फेंट देंगे। एक ही साइड में फेंटना, जिस तरफ से फेंट रहे हैं उधर ही मिक्स करना ता, ताकि हवा भर जाए और बड़ी हमारी बढ़िया सॉफ्ट बने। अब कढ़ाई में डालेंगे तेल, तीन से चार चम्मच हम तेल डालेंगे। बहुत ज़्यादा मैंने यहाँ पर तेल भी नहीं डाला है। और लिया है खड़े गरम मसाले, चार लौंग, एक छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, दालचीनी, दो सूखी लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता और एक छोटा चम्मच जीरा। तेल के अंदर ये मसाले को डाल देंगे और एक बार मसाले को चला देते हैं और इसे फूटने देते हैं, क्रैकल होने देते हैं। मसाले तैयार हो गए हैं। इसमें क्रश किया हुआ प्याज, लहसुन और मिर्ची जो हमने रखा था उसे डाल देंगे। आप चाहो तो इन सारी चीज़ को काट के भी डाल सकते हो। और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कलर इस तरीके से ब्राउन हो जाए तब तक इसे फ्राई करते रहिए। इसके बाद डाल देंगे tomato प्यूरी। सिर्फ एक टमाटर लिया है। daal ki sabji इस तरीके से हम बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा खट्टा अच्छा नहीं लगता है, तो एक टमाटर की प्यूरी यहाँ पर मैंने डाला है और इसे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे।
अब जैसे ही प्यूरी भून जाए, इसमें डाल लेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा पानी डाल देंगे। मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करते हुए मसाले को बढ़िया से भूनना है। थोड़ी थोड़ी देर पर इसे चलाते रहें और मसाले को भून लें। अब यहाँ पर देख सकते हो मसाला का कलर चेंज हो गया है, मसाला अच्छे से भून चुका है। इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा पानी, आधा कप पानी डाल लें, अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे। मिक्स करने के बाद में मसाला गाढ़ा हो गया है तो थोड़ा पानी में और डाल देती हूँ और फिर से पानी को एक बार मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पर मसाला परफेक्ट है। इस पर डाल देंगे एक जाली इस तरीके का या छेद वाला कोई बर्तन हो वो डाल दीजिए। अब जो दाल हमने पीस करके फेंट करके रखा हुआ है इसकी छोटी छोटी बड़िया डाल देंगे। जब मसाले से अंदर से भाप निकलने लगे इस छन्नी में तभी डालना, फिर ये टपकेगा नहीं और जल्दी नीचे से टाइट हो जाएगा। ढक्कन लगा करके चार से पाँच मिनट छोड़ दीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना। अब यहाँ पर बड़ी हमारी तैयार हो चुकी है। एक टूथपिक डाल करके देख लीजिए, बिल्कुल क्लीन निकल रहा है तो बढ़िया सॉफ्ट भी है और पक भी गई है। अब इस छन्नी को हटा लेंगे और ठंडा होने देते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हो नीचे मसाले भी बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गए हैं, अच्छे से भून चुके, कलर इसका बहुत बढ़िया हो चुका है। तो पानी का अंदाज़ा सही रखना, मसाला चिपकेगा नहीं। और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लीजिए और मिक्स कर दीजिए। अब इसमें डाल देंगे एक गिलास पानी। जितनी ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से आप पानी डाल लेना। सब्जी लटपटी चाहिए, बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए, तो मैंने एक गिलास पानी डाला है। एक चम्मच डाल देंगे garam masala और दो चम्मच यानी कि आधी मुट्ठी भर के कसूरी मेथी मसल करके इस तरीके से डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और इस पर ढक्कन लगा करके दूसरे चूल्हे पर दूसरे तरफ मैं शिफ्ट कर देती हूँ। और एक तरफ मैं एक पैन ली हूँ, उसमें डालेंगे एक चम्मच तेल और बढ़िया ये ठंडी हो चुकी है। एक करची की सहायता से इस तरीके से सारे बड़ियों को निकाल ले, बिल्कुल क्लीन निकलेगा। थोड़ा सा ठंडा हो जाए फिर निकालना। और सारे बड़ियों को हम पैन में डाल देंगे तेल के अंदर। आप चाहो तो बिना भुने ऐसे भी इसकी सब्जी बना सकते हो, पर भून देंगे तो थोड़ा और टेस्टी हो जाएगा। बड़ी थोड़ी सी कड़क हो जाएगी, फिर जब ग्रेवी में ये फूलेगी फिर इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। तो बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ी देर बस एक से डेढ़ मिनट चलाते हुए इन बड़ियों को भून लीजिए।
अब यहाँ पर सारी बड़ियाँ भुन करके तैयार हो गए। आप देख सकते हैं बिल्कुल कलर इसका चेंज हो गया, ब्राउन ब्राउन हो गया है। ढक्कन को हटाएंगे, मसाले हमारे उबल रहे हैं। अब बड़ियों को मसाले के अंदर डाल दें और बस क्या है, सब्जी जल्दी तैयार हो जाएगी। एक बार मिक्स कर दीजिए और ढक्कन लगा करके डेढ़ से दो मिनट स्लो फ्लेम पर इसे पकने दीजिए। अब ढक्कन को हटा देते हैं। आप देख सकते हो सब्जी बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। अभी इसमें थोड़ी सी ग्रेवी दिख रही है। आप गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे तो इसके बाद ग्रेवी और थिक हो जाएगी, सूख जाएगी। अब यहाँ पर सब्जी बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। ग्रेवी भी लटपटी सी गाढ़ी सी है और ये सूखेगा। अगर चावल के साथ सर्व करना है तो गर्म पानी करके इसमें डाल लेना या शुरू में ही थोड़ा ज़्यादा पानी डाल लेना। अब तैयार सब्जी को सर्व कर लेते हैं। इस तरीके से सब्जी को सर्व करें। देखने में जितना बढ़िया लग रहा है इतना ही स्वादिष्ट इसका टेस्ट है। आप इसे गर्मा-गर्म रोटी पराठे के साथ सर्व कीजिए। और ये वीडियो कैसी लगती है अपने कमेंट बॉक्स में विचार शेयर करना। अच्छी लगती है तो लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दूसरी recipe के साथ। Bye bye.